Yeh Hai Chahatein दिलचस्प ट्विस्ट और ड्रामा के लिए तैयार है। रुद्राक्ष ये जानकर चिढ़ जाता है कि प्रीशा अरमान से शादी कर रही है और चीजें उसके खिलाफ जा रही हैं। रुद्राक्ष ये जानकर चौंक जाता है कि प्रीशा और अरमान ने कभी शादी नहीं की थी और यहाँ वह सानिया को यही बताता है। रुद्राक्ष सानिया को अरमान के पास वापस जाने के लिए कहता है और वह प्रीशा के पास वापस आ जाएगा। यहाँ सानिया पूछती है कि सारांश के बारे में क्या। रुद्राक्ष सानिया से कहता है कि अब वो उसे किसी भी कीमत पर सारांश तक पहुंचाएगी और यहाँ वह अगला कदम उठाएगा। रुद्राक्ष क्या योजना बना रहा है और क्या वह जल्द ही कहीं भी सारांश पहुंच पाएगा और सानिया यहाँ कैसे काम करेगी? आगे और क्या ड्रामा और धमाका का इंतजार है और अब स्थिति कैसे बदलेगी? Yeh Hai Chahatein दिलचस्प ट्विस्ट और ड्रामा के लिए तैयार है। प्रीशा अहाना की बेटी कृष्णा से मिलती है और उसे घर ले आती है और अहाना इसके बारे में जानकर हैरान रह जाती है। अहाना हैरान रह जाती है और सानिया को कृष्णा को ठाकुर के घर से बाहर निकालने के लिए कहती है, जबकि प्रीशा हैरान रह जाती है। प्रीशा कृष्णा से मिलती है और उसे पकड़ लेती है और समझ नहीं पाती कि क्या करे और कैसे मैनेज करे। यहाँ प्रीशा कृष्ण के साथ उस संबंध को महसूस करके चौंक जाती है और वह वास्तव में भेस में सारांश है, लेकिन प्रीशा उसे पहचान नहीं पाई। प्रीशा और रुद्राक्ष इस बात से अनजान है कि कहानी में आगे और क्या ड्रामा होने वाला है। क्या प्रीशा अपने बेटे सारांश को पहचान पाएगी और आगे कहानी कैसे बदलने वाली है?